नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है। हमारे इस यूट्यूब चैनल पर दोस्तों, आप सभी को बता दें कि स्वयम ब्रह्मा ने लिख दिया। अपना हाथों से अब यह घटना आने वाले अगले चार दिनों के अंदर हर हाल में होकर रहेगा। जी हाँ दोस्तों, सच्चाई सुनकर आपकी आँखों से आंसु नहीं रुकेंगे, हम इस बात की गारंटी देते हैं। क्योंकि खुश्खबरी ही कुछ ऐसी है जो आपको रोने पर मजबूर कर देगी। जी हाँ दोस्तों, बस आप इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक ध्यान से देखिएगा। वीडियो शुरू करने से पहले माता रानी के, भगवान श्री ब्रह्मदेव जी के। 24 घंटे के अंदर भगवान श्री ब्रह्मदेव और माता रानी, आपको एक बड़ी खुशी कभी देंगे। जी हाँ दोस्तों, हम आप सभी की जानकारी के लिए बता दे कि दोस्तों, अगले तीन दिनों का समय, आपके लिए सबसे भाग्यशाली समय, आपको कुछ बातों का ध्यान रखना है, जिनके बारे में इस वीडियो में हम विस्तार से बताएंगे और हम गारंटी के साथ रह कुछ कांटों को अपने रास्ते से हटाने होंगे और इसकी आज की इस वीडियो का हमने निर्मान किया है, जो कि आपका ग्रह गोचर के आधार पर है और जियोतिशी ये आकलन करने के उपरांती, हम यह महत्वपूर्ण जानकारी आप सभी के जीवनकाल में लेकर आ रहे है प्यारे दोस्तों, आज के इस जोतिश कारिकरम में जो जानकारी हम आपको देंगे वह कोई साधारन जानकारी नहीं है, कारण इसका यह है कि यह जानकारी आपको आने वाली बहुत बड़ी खत्रों से और मसीबतों से बचा सकती है, आज हम आपको आपकी जिन्दगी से आपके पीछे पड़ा हुआ है और इस जन्म में भी वह आपके सथ हैं AAP के आसपास ही है और आपको समय समय पर चोड़ पहुचातार रहता है परिशानी में डालता रहता है अब समस्या यह है कि इसकी आप से शत्रुता इस जन्म की नहीं है पिछले जन्म की है ये चाहकर भी आपका भ़ला नहीं कर पाए क्योंकि कर्म का विधान यह कहता है कि यह केवल और केवल आपसे शत्रुता निभाने के लिए ही इस संसार में आया है तो अब ऐसे में यह आपके साथ रहकर भी हमेशा है और हमेशा आपका नुक्सान ही करेगा कभी कभी तो आपको भयंकर परेशानियों में भी फंसा देगा तो अब आपके मन में यह प्रश्न अवश्य उठ रहा होगा कि ऐसा कौन सा इंसान है जो पिछले जन्म से आपके पीछे पड़ा है और हम इस विश्य में कैसे जानते हैं तो प्यारे दोस्तों हम आपको बता दें कि आपकी राश्य में केतू की स्थिती को देखकर यह आसानी से बताया जा सकता है कि पिछले जन्म के रिष्टे नाते इस जन्म में आपके साथ हैं या नहीं है और हैं तो किस स्थिती में है तो अब आप ऐसा समझते कि आपकी राशी इस ओर इशारा कर रही है कि आपका पिछले जन्म का शत्रू जो आपके पीछे पड़ा है लंबे समय से आपके लिए साज़िश है, बोल रहा है और आपको एक गहरी चोट पहुँचाना चाहता है प्यारे दोस्तों हम आपको बता दें कि इस सत्र के तीन नाम है तो ना केवल आपको इस सत्र के बारे में पूरी विस्तार से जानकारी प्राप्त होगी साथ ही साथ आपको यह भी पता चलेगा कि इसमें कहां कहां और कैसे आपको नुकसान पहुँचाया है और अब भविश्य में आप इससे कैसे बच सकते हैं। प्यारे दोस्तों, यकीन मानिये कि हम ना केवल जोतिशीय आकलन पर निर्भर रहते हैं, बलकि मातारानी की कृपा से अपनी अनुभूतियों के आधार पर भी आपको सतर्क करने की कोशिश करते हैं। कम से कम मातारानी ने हमें इतना आशीरवात तो दे ही दिया है कि हम चीजों को महसूस तो कर ही सकते हैं। ऐसे में आप हमारे शब्दों को और हमारे प्रयासों को बिलकुल ही विफल ना होने दें। हमारी बातों पर यकीन करें और इस जोतिश कार्यकरम को पूरा देखें और जो पाते हम आपको आगे जोतिश कार्यकरम में बताने जा रहे हैं उन बातों पर गहराई से विचार करें उन्हें अपने जीवन में उतारने की कोशिश करें प्यारे दोस्तों हम आपको एक बात का यकीन दिला देते हैं कि आप यदि विश्वास बना कर रखेंगे तो हम तो प्रयास कर ही रहे हैं मातारानी भी आपके लिए अपनी दयाद रिश्टी आपकी ओर करेंगे और आपके जीवन में सुख की और खुशियों की नदियां बहने लगेंगे बस जरूरत है तो आपके विश्वास की ये प्यारे दोस्तों आप विश्वास करेंगे तो ही ये सब होगा तो बस थोड़ा सा समय निकालिए और पूरे धैरे के साथ इस जोतिश कार्यकरम को देखना है प्यारे दोस्तों इस जोतिश कार्यकरम को आपको ठंडे दिमाग से देखना है जो बातें हम आपको बता रहे हैं उन बातों के बारे में किसी से कोई चर्चा नहीं करनी है क्योंकि कुछ बातें आपके दिल से जुड़ी हुई है आपके छुपे हुए रहते हैं राज है आपकी कमी ये है कि आप अपने दिल में कोई राज रख नहीं पाते हैं अपनी बातों को किसी ना किसी के साथ शेर अवश्य कर देते हैं कभी कभी तो आप इस वज़े से मुसीबत में फंस जाते हैं, कि आपने अपने दिल की छुपी हुई बात किसी से शेयर कर दी थी, तो कृपया कर इस बार आप ऐसा ना करें, बस सुने और समझे, जी हाँ प्यारे दोस्तों, कुछ ऐसा अद्भुत आपकी राश्य में, आपक सपने में भी नहीं सोचा, होगा, तो इन लोगों के बारे में भी आपको जानना बेहद आवश्यक है, हम इसके विशय में भी आपसे बात करेंगे, कुछ ऐसे कार्य आपको बताएंगे, जो आपको भूल कर भी नहीं करने होंगे, प्यारे दोस्तों, ये तो सभी बताते है कि क्या करें और क्या ना करें लेकिन इन बातों को गहराई से कोई नहीं समझाता है और कुछ ऐसे कार्य है जो पूर्ण रूप से बाधित होते हैं उन कार्यों को करना यानि कि अपनी दुर्गती को आमंत्रित करने जैसा होता है तो उन्हें बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए कोई इन विशय पर बात नहीं करना चाहता है सब उपर उपर की बातें करते हैं तो चलिए प्यारे दोस्तों बिना समय गवाएं आज के इस महत्वपून जोतिश कारेक्रम को प्रारंब करते हैं लेकिन इससे पहले आप से एक निवेदन है कि आप पूरी भक्ति भाव के साथ माता। सनी को याद करते हुए कमेंट में जै मा भद्र काली रक्षा करो, जै मा भद्र काली कृपा करो। अवश्य लिखें, एक बार नहीं, त्री बार लिखें और हम आपको बता दें कि आप लोग कमेंट बॉक्स में अपने नाम और स्थान के बारे में बताते हैं। हमें यह बहुत अच्छा लगता है और हम चाहेंगे कि जिन लोगों ने अब तक अपने नाम किये हैं, माता रानी की सीधी कृपा उनके पास पहुँचे। माता रानी उनका उध्धार करें। हम उनके नाम से आहुतियां अपने यहां शनिवार वाले हवन में अवश्य ही करवा देंगे। प्यारे दोस्तों, यही से तो प्रेम का बंधन बनता है जब हम आपकी सेवा करने के लिए तैयार हैं। और आप भी हम पर पूरा विश्वास दिखाते हैं तो बहुत अच्छा लगता है। ऐसा लगता है जैसे कि माता रानी की हमने भक्ति की है। वह पूर्ण रूप से सफल हो चुकी है। जी हाँ प्यारे दोस्तों तो अब ध्यान से सुनिये जो बातें हम आपको बताने जा रहे हैं। आपके जीवन के लिए रामबान साबित होंगी। संजीवनी बूठी के सम्मान में आपको नई उर्जा देंगी नया जीवन दे कि आपके जीवन में वैसे तो कई रिष्टे नाते हैं। आप सभी रिष्टेदारों को पूरे भाव के साथ सक्चे हिर्दय से निभाने की कोशिश करते हैं। किसी को भी आप किसी भी प्रकार से दिल से नुकसान नहीं पहुँचाना चाहते हैं। ना ही किसी का दिल दुखाना चाहते हैं और जो आप से प्रेम करते हैं आप से बेहद प्रसंद भी रहते हैं। लेकिन प्यारे दोस्तों आपके कुछ रिष्टे ऐसे भी हैं जो आपके दिल के बेहद ही करीब हैं। आप उनके बिना जीने के बारे में सोच भी नहीं सकते हैं और उनके लिए आप किसी भी हद तक जाने के लिए तयार रहते हैं। लेकिन आपको जानकर आश्चर होगा कि उन्हीं रिष्टों में कुछ रिष्टे ऐसे भी हैं, इनकुछ लोग ऐसे भी हैं जो आपके बारे में बिलकुल भी अच्छा नहीं सोचती हैं, अब ऐसा नहीं है कि बीच जान बूझ कर आपको हानी पहुचाना चाहते हैं, आपके होता ही क्यों है और इस बात में कितनी सक्चाई है इस बात को समझाने के लिए हम आपको एक छोटी सी कहानी सुनाती है कहानी बेहद ही रोचक है और आपके जीवन से सीधे संबंध रखने वाली है तो ध्यान जिस से कुछ धन कमाएंगे पैसा कमाएंगे और वापस आकर अपने घर वालों को भी सुख देंगे और खुद भी जीवन खुशियों से के साथ जीएंगे बस ऐसा सोचकर दोनों दोस्त बाहर किसी बड़े शहर में चले गए दोनों नितिन राधा वर्षों तक काम किया और सारा धन कमाया अच्छा खासा धन कमाने के बाद फिर उनकी मनशा हुई कि अब अपने गांव वापस जाया जाए अपने रिष्टे ना तो मैं अपना जीवन बिताया जाए क्योंकि पैसा तो बहुत सारा कम लिया था तो अब पैसे की कोई समस्या है ही नहीं अब जीवन मे आनंद ही आनंद होगा तो अब दोनों ही दोस्त अपने गांव के लिए रवाना हुए अब गांव लोटते लोटते बीच रास्ते में एक घना जंगल मिला और उस घने जंगल में ही रात भी हो गई तो अब ऐसे में हुआ यह कि दोनों प्यारे दोस्तों ने उसी जंगल में ह एक पेड़ के नीचे रात बिताने का फैसला लिया अब एक दोस्त ने कहा कि मैं पास ही के किसी गाउं में जाता हूँ और कुछ खाने पीने का सामान लेकर आता हूँ तुम यहीं पर रुख और मेरी प्रतीक्षा करो और यहीं पर अपना धन भी संभाल कर रखना ऐसा कह दूं तो पास ही के एक गाउं में चला गया कुछ खाने पीने का सामान लेने के लिए और एक दोस्त वहीं पर रुख गया जंगल में उस पेड़ के नीचे तो प्यारे दोस्तों जो दोस्त गाउं में गया था खाना लेने के लिए उसके मन में लालच उत्पन न हो गया उसने सोचा कि इतना सारा धन हम लेकर जा रहे हैं यदि इस खाने में मैं जहर मिला दू तू मेरा भाई दोस्त मर जाएगा और उसका सारा धन मेरे हिस्से में आ जाएगा अब क्योंकि हम घने जंगल में हैं रात भी है तो कोई गवाह भी नहीं है किसी को पता भी नहीं चलेगा कि हुआ क्या और गाव में जाकर कह देंगे कि उसे किसी सांप ने डस लिया बस इतना सोचने के बाद उसने खाने के सामान में जहर मिला दिया और अपने दोस्त को लाकर खिला दिया फिर हुआ वही जो होना था यानि कि उसके दोस्त की मृत्यू हो गई अब सारा धन इस दोस्त के पास आ चुका था जो बाजार गया था कुछ सामान लेने के लिए अब जब सारा धन लेकर है वह अपने गाम पहुँचा रहा तो उसका जीवन खुशियों से भर गया धन बहुत सारा था सारे धन का आनंद लेना उसने शुरू कर दिया और अपना जीवन खुशी खुशी बिताने लगा कुछ दिनों के बाद उसका विवाह हो गया विवाह होने के बाद उसके एक संतान उत्पन हुई एक लड़का प्यारे दोस्तों बच्पन से ही वह लड़का बीमार रहने लगा उसकी बीमारी में लगातार पैसा खर्च होता जा रहा था और कहीं भी उसकी बीमारी का ठीक से इलाज हो नहीं पा रहा था सारे डॉक्टर सारे बैग हर तरीके का उपचार करवा लिया लेकिन उसकी बीमारी के बारे में ना तो कुछ पता चलता था और ना ही वह ठीक रहता था लगातार बीमार रहने के कारण उसके इलाज में काफी सारा धन खर्च होने लगा है धीरे धीरे वह बालक बड़ा होने लगा तो कभी वह ठीक रहता और कभी वह बीमार रहता इस प्रकार लगातार बीमारियों के क्रम से उस इंसान के द्वारा लाया गया सारा धन उसकी बीमारी में ही खर्च हो गया धीरे धीरे हुआ यह कि अब उसके उपर कर्जा भी बढ़ चुकी उसकी संतान लगातार बीमार रहती थी तो वह मानसिक तौर पर भी बहुत परेशान रहता था तो कहीं किसी नए काम में उसका कोई मन भी नहीं लगता था अभी स्थिती धीरे धीरे बिगड़ती चली जा रही जब वह इंसान एक बहुत मोटे कर्ज में डब गया उसके बाद एक दिन ऐसी घटना घटी कि वह लड़का बहुत ज्यादा बीमार हो गया और रात्री के समय वह मृत सहिया पर पहुँच गया यानि कि उसकी मृत्यू का समय नजदीक आ गया तो जब उसकी मृत्यू का समय नजदीक था तो उसका पिता यानि कि वह एक दोस्त उसके पास बैठा था पास बैठे हुए बाईं रो रहा था उसके दिल में बहुत दर्द था क्योंकि उसकी उलाद उसके सामने ही मर रही थी उसने अपनी बेटी से बढ़ी भावनाओं के साथ कहा कि बेटे मैंने बहुत कोशिश की बहुत प्रयास किये लेकिन मैं तुम्हारी जान बचा नहीं पाया मुझे इसके लिए माफ कर देना सुबह बेटा इतना सुनते ही उस बेटे ने आँखें खोली और उसने कहा कौन बेटा और कौन पिता मैं तुम्हारा वही दोस्त हूँ जिसे तुमने चुपचाप जहर देकर मार दिया था अब मेरा हिसाब पूरा हो गया जितना धन तुमने मुझसे चोरी किया था वह सारा खर्च तो हुआ ही उसी के साथ साथ उतना ही करजा भी तुम्हारे उपर चड़ गया अब मेरा बदला पूरा हुआ अब मेरे जाने का समय आ गया और इतना कहने के बाद उसकी मृत्यू हो गई ये कहानी हमें क्या सिखाती है प्यारे दोस्तों हमने चाहे कोई भी पापा किसी भी जन्म में किसी के साथ किया हो कोई अन्याय किया हो लेकिन कर्म का बंधन बना ही रहता है वह हमारी आत्मा प्रबंद जाता है और हम जब भी कोई दूसरा जन्म धारण करते हैं तो वही पुराने हमारे हिसाब किताब इस जन्म में चुबता होते रहते हैं उम्मीद है आपको समझ में आ रहा होगा कि हम क्या कहना चाहते हैं और ऐसा ही कुछ आपके साथ भी हो रहा है ये प्यारे दोस्तों आपके जीवन में एक ऐसा रिष्टा है जो आपसे दूर नहीं हो सकता यानि कि आप चाहकर भी उससे दूरियां बना नहीं सकते हैं लेकिन वह आपके जीवन में बहुत परिशानियां खड़ी करता रहता है अब ऐसे में होता है ये है कि वह आपका रिष्टेदार आपको चाहे जान बूज कर कश्ट ना थी तो हो लेकिन परिस्थितियों का ऐसा निर्मान होता है कि हिसाब किताब बराबर होने के चक्कर में आप परिशान बने रहते हैं प्यारे दोस्तों ये आपका इस पिछले जन्म का नाता है यानि पिछले जन्म नाता है यानि पिछले जन्म का हिसाब किताब है तो अब ध्यान से सुनिए हम इस इनसान के बारे में आपको सारी बातें अब बताने जा रहे हैं विस्तार से इसके संकेत, इसके लक्षन और इसकी आदतों के बारे में दूसरा हम इसके नाम के बारे में भी बताएंगे ये प्यारे दोस्तों, हम तीन नाम आपको बताएंगे इन तीन नामों में से एक नाम निश्चित तोर पर इस इनसान का होगा जो कि आपकी राशे कहती है, आपके ग्रह कहते हैं हम वही बोलते हैं लाल किताब के अनुसार तो प्यारे दोस्तों ध्यान से समझते चलिए और आपने इन बातों को यदि ठीक से समझ लिया तो हम गारंटी देते हैं कि आपके जीवन में फिर कोई परेशानी आएगी नहीं और यदि आएगी भी इस इंसान की वजह से तो आप उसके लिए सतर्क हो जाएंगे यह प्यारे दोस्तों ध्यान से समझे यह एक इनसान ऐसा इनसान है जिसने आपको कई बार परेशान कर रखा है मानसिक तोर पर भी और आर्थिक तोर पर भी यह आपको बरबाद कर चुका है आपका मन करता है कि आप इससे पीछा छुडा लें और आप इससे कहीं दूर चले जाएं या इसे ही अपने पास से दूर भगा दें लेकिन प्यारे दोस्तों आप चाहकर भी ऐसा नहीं कर पाते हैं क्योंकि आप भावनात्मक तोर पर दिल से इससे जुड़े हुए हैं तो आप इससे दूरी भी बना नहीं सकते हैं इसके बिना भी रह नहीं सकते हैं और इसके साथ भी आप रह नहीं पा रहे हैं या प्यारे दोस्तों परिस्थितियां ही ऐसी बनती जा रही हैं कि आपका जीवन इसके साथ रहकर भी कष्ट में गुजर रहा है और आप इसके ब के बनते हुए काम में रोड़े अटकाता है आपकी हर कहीं हुई बात के खिलाफ जाता है आपकी बात हमेशा काटने की कोशिश करता है आपको ऐसा लगता है कि यह आपके विरोध में रहता है फिर चाहे आप इससे अच्छी बात कहें या बुरी बात कहें यह आपकी कोई भी बात नहीं मानता है असल में देखा जाए तो यह आपके लिए मन विशेश कोई भाव नहीं रखता है जैसे कि जोतिश शास्त्र में चंद्र और बुद्ध का रिष्टा है पिता और पुत्र का जिसमें कि चंद्र पिता है और बुद्ध पुत्र है जिसमें कि चंदर बुद्ध के साथ में बड़ा प्रेम पूर्ण बरताव करते हैं लेकिन बुद्ध चंदर से शत्रुता रखते हैं यानि कि एक तरफ तो प्रेम है और दूसरी तरफ शत्रुता है यह रिष्टा एक दो धारी तलवार की तरह होता है तो ठीक इसी प्रकार इस इनसान से आपका रिष्टा है यह इनसान समय समय पर आपको रुपए पैसे को लेकर भी कई बार परिशान कर चुका है घाटा पहुँचा चुका है, आर्थिक तंगी में डाल चुका है और प्यारे दोस्तों, यह आपके अपने करीबियों में ही है या कोई आपका पराया नहीं है, अपना ही है अब ध्यान से सुनिये, सबसे बड़ा इसका जो लक्षन है वह हम आपको बताने जा रहे हैं कि जब भी यह इनसान आपके पास होता है तो आप हमेशा दोहोरी भावनाओं में फंस जाते हैं यानि तब तो आप इसके साथ रहना नहीं चाहती इसके पास भी बैठना नहीं चाहते हैं और दूसरी तरफ है, आप इससे दूर भी जा नहीं सकते हैं आपकी मजबूरियां हैं तो अब ऐसी स्थिती में आप क्या कर सकती हैं प्यारे दोस्तों, आपको अपने बौधिक बल का प्रयोग करना होगा यानि कि कोई भी काम बिना विचारे आपको नहीं करना है इस इनसान पर आपको जितना हो सके उतना कम से कम निर्भर रहना है और इस इनसान को कोई भी जिम्मेदारी वाला कार्य आपको नहीं देना है प्यारे दोस्तों, जो पूर्व जन्म के बंधन होते हैं उनमें कुछ रिष्टे तो ऐसे होते हैं जो हमें बहुत बड़ी मदद देते हैं हमारे मददगार साबित होते हैं और कुछ ऐसे होते हैं जो हमें केवल और केवल नुकसान पहुंचाने के लिए आते हैं परेशान करने के लिए आते हैं और इनके साथ भावनात्मक खेल बहुत उल्टासा होता है प्यारे दोस्तों जो आपका भला करना चाहते हैं दिल से आपका भला चाहते हैं आपकी जिन्दगी में अच्छे अच्छे काम होते देखना चाहते हैं उनसे आपका पर लगाओ ज्यादा होता नहीं है आप उनको देखा जाए तो ज्यादा भाव नहीं देते हैं लेकिन जो आपके असली सत्र होते हैं पिछले जन्म के उनसे ईश्वर आपका बहुत गहरा भावनात्मक जुडाव बना देता है यानि कि नुकसान आते हुए भी परेशान होते हुए भी आप उनके हित में ही सोचते रहते हैं उनके लिए ही जीते मरते रहते हैं जैसे एक दीपक का रिष्टा पतंगे के साथ होता है पतंगा अच्छी तरह से जानता है कि वह जल जाएगा उसके पंख जल जाएंगे तब भी वह बार-बार दीपक की लौ के नजदीक जाता है उसका प्रेम ही कुछ ऐसा ही ईश्वर ने उसे इसी प्रकार बनाया है तो आप समझ गए और थोड़ा सा आपको कठोरता से और व्यवहारिक होकर सोचना पड़ेगा तब आप इस तरह की परिशानी से छुटकारा पा सकते हैं प्यारे दोस्तों अब ध्यान से सुनिए हम इस इंसान की राशी और नाम के बारे में आपको बताने जा रहे हैं प्यारे दोस्तों इस इंसान का नाम अक्षर से शुरू होता है और इसकी मेश राशी होती है दूसरा स्थान चा अक्षर से शुरू होता है और इसकी वरिश्चिक राशी होती है और तीसरा इसका नाम ऐसक्षर से शुरू होता है और इसकी कुम्भ राशी होती है यह प्यारे दोस्तों हमने तीन नाम आपको इसलिए बताए हैं कि यह एक ही इनसान के तीन नाम भी हो सकते हैं या फिर अलग-अलग लोगों के नाम भी हो सकते हैं फिलहाल आपकी राशी यह बताती है कि इस समय आपके जीवन में इन तीन नाम वाले लोगों का बहुत बुरा प्रभाव पढ़ने वाला है, आपके लिए नई मुसीबत है, खड़ी होने वाली है, बंते काम में रुकावटें आएंगी, परिशानियां आपको चारों तरफ से करेंगी, सतरकता ही आपका बचाओ रहेगा, हम पहले भी आपको कह चुके हैं, फिर से यही कह रहे हैं, और दूसरा प्यारे दोस्तों, हम आपको बताएं कि आप दैवी ये शक्तियों को जागरित कर लें, अपनी कुल देवी को अपने हित के लिए, अपने कुल की रक्षा के लिए जागरित कर लें, उनकी पूजा पाठ करें, विधि विधान के साथ करें, तब आपकी हर हालत में रक्षा होगी, आपका जीवन बचेगा और आपका उद्धार होगा, अब कुछ लोग ऐसे हैं, जिनको अपनी कुल देवी के बारे में पता ही नहीं है, तो उनके देंगे, किसी ने किसी माध्यम से आपको जानकारी अवश्य देंगे, और फिर आप उनका अपने घर में स्थापित करें, और विशेश विधि विधान से पूजा पाठ प्रारंब करें, तब ही आपके जीवन का उद्धार है, अन्यता, आपको परेशानियों से कोई भी श उपाय बताएं, रास्ता दिखाएं, तो ध्यान से सुनिये यह उपाय, जिसमें कि आपको हम कुल देवी के बारे में बताने जा रहे हैं कि कैसे आपको अपनी कुल देवी की जानकारी मिलेगी, अब ध्यान से सुनिये, यह उपाय शुक्रवार के दिन से प्रारंब होगा तो शुक्रवार के दिन आपको सुभह जल्दी नहाद होकर शुद्ध होकर अपने पूजा घर में जाना है। पूजा घर में जाने के बाद आपको एक साबुत सुपारी लेनी है। सुपारी देवी का शुद्ध स्वरूप माना जाता है। प्यारे दोस्तों, अब याद रखेगी, सुपारी खंडित नहीं होनी चाहिए, साबुत होनी चाहिए, अब इस सुपारी को आपको अपने पूजा घर में रखना है, यानि जिस अलमारी में भी आपने भगवान की स्थापना की है, उसी अलमारी में आपको इस सुपारी की भ बिल्कुल भी ज्यान नहीं है। हम ठीक है। आप हमारा निमंतरन स्विकार करें और आप हमारे घर पधारे सुपारी को जब आप वहां पर रखेंगे तो आपको यद रखना है कि नीचे आपको लाल रंग का आसन बिचाना है। लाल रंग के आसन पर बिछाने के बाद आपको सुपारी रखनी है और सुपारी के ऊपर आपको थोड़ा सा जल छड़कना है जल चड़ाते समय आपको यह ध्यान करना है कि माता हम आपको जल्द समर्पित कर रहे हैं कृपया करके एड़ करें उसके बाद आपको माता को एक धागा समर्पित करना है मौली का धागा होना चाहिए और जब आप धागा समर्पित करें तो मन में कहते जाएं कि हे मां हम आपको वस्त्र अर्पित कर रहे हैं कृपा करके ग्रहन करें इसी प्रकार का सुपारी के ऊपर सिंदूर लगाकर मन में स्मरण करें कि हे मां हम आपको पुश्रंगार अर्पित कर रहे हैं, कृपा कर ग्रहन करें, इसके बाद आपको गाए के घी का दीपक जलाना है, दीपक का होना चाहिए, ध्यान रखना है, आपको तामबे का मिट्टी का या आटे का नहीं होना चाहिए, पीतल के दीपक, मैं आपको गाए का घी डाल कर करें हमारी कुल की रक्षा करें और हमारे घर में स्थान ग्रहन करें कृपा करें हम अबोध वालकों को अपने संकेत दे हमें आपके बारे में कुछ भी पता नहीं है हम आपसे पूरी तरह अन्भिज्य हैं अंजान है तो किसी न किसी रूप में हमें संकेत दे चाहे सपने के म सुबह शाम नहाद होकर स्वच्छता के साथ शुद्धता के साथ इस सुपारी का कुल देवी को मानकर ही पूजन करना है और अपने घर के मुख्य दर्वाजे पर यानि की जो दहलीज है उसके ठीक बीचों बीच आपको एक कुल देवी के नाम का ही दीपक जलाना है और प्यारे दोस्तों ये प्रक्रिया आपको साथ दिनों तक लगातार करनी होगी सुबह शाम खंड होनी चाहिए बीच में एक भी बार खंडित नहीं होनी चाहिए व्याप्त हाँ नहीं आना चाहिए दूसरा कि इस प्रक्रिया को करते समय आपको कुछ बातों का विशेश खय जाल रखना होगा अब क्योंकि देवी मात्र शक्ति हैं तो किसी भी स्त्री का आपको भूल कर भी अपमान नहीं करना होगा ऐसे में आपकी परीक्षाइं ली जाएंगे प्यारे दोस्तों की देवी देवताओं की कृपा इतनी आसानी से प्राप्त नहीं हो जाती है तो आपक क्रोद भी आ सकता है तो अपने क्रोद पर नियंत्रण रखें महिलाओं को तो भूल कर भी अपमान ना करें यह आपके लिए क्ज़ only होगा क्रोद पर नियंत्रण रखना होगा जरूरत से अधिक किसी से चर्चा ना करें विवाद ना करें नकारात्मक वातावरंद से दू और जितना हो सके उतना दिन में जब भी आपको समय मिले देवी से यह प्रार्थना करें कि ही देवी हमें रास्ता दिखाएं अपने होने का एहसास कराएं हमें किसी न किसी माध्यम से दर्शन कुछ न कुछ संकेत है आप मन ही मन यह प्रार्थना करते रहें प्यारे दोस्तों साथ दिन के अंदर अंदर देवी आपको किसी न किसी रूप में दर्शन देंगे जहां तक है। ऐसा देखा गया है कि अक्सर जातकों को सपने के माध्यम से देवी के दर्शन होते हैं। ये किसी ने किसी प्रकार का संकेत प्राप्त हो जाता है। लाल किताब में इस प्रक्र जिन जातकों ने अपनी कुलदेवी का पूजन शुरू कर दिया है उनके जीवन में ऐसे चमतकारी और भव्य परिवर्तन आए हैं जिनके बारे में उन्होंने कभी सपने में भी नहीं सोचा था यानि कि उन्होंने यदि यह सोचा था कि उनका काम धंधा अच्छा चले और उनका जीवन आसान हो जाए तो आसान होने के बज़ाए आज उनके लाखों करोडों का कारोबार हो गए किसी के उपर बहुत कर्जा था तो उनका कर्जा तो उतर ही गया उल्टा उनके पास इतनी आमदनी और इतना पैसा आ गया कि अब वे अपने जीवन को भोग विलास के साथ खुशियों के साथ जी रहे हैं और कुल देवी की महिमा के बारे में तो फिर बखान ही क्या करना कहना ही क्या प्यारे दोस्तों आप खुद अजमाई है इस उपाय को और फिर आप इसका परिणाम क्या होता है आपके जीवन में इसके बारे में अनुभव करिए उसके बाद हमें कमेंट करिए प्यारे दोस्तों उम्मीद है कि जो जानकारी हमने आपको पता ही है ये आपकी जीवन में एक महत्वपूर्ण किरदार निभाए कि आपके जीवन में चमतकारी परिवर्तन लेकर आएगी हमने बड़ी मेहनत से इस ज्योतिश कारिक्रम को बनाया है जैमा भद्रकाली कृपा करो, जैमा भद्रकाली रक्षा करो अवश्य लिखें माता आपके लिए अदाओं के हर रास्ते को तोड़ डालेगी सफलता के हर मार्ग को आपके लिए खोल देंगे इसी के साथ साथ आज के इस ज्योतिश कारिक्रम को विराम देते हैं मिलते हैं अगले ज्यानवर्धक ज्योतिश कारिक्रम में तब तक के लिए धन्यवाद जैमाता की